आज हम सीखेंगे कोईला और पेट्रोलियम संसाधन के बारे में कोईला और पेट्रोलियम हमारे लिए उर्जा याने एनर्जी के महत्वपूर्णस त्रोत याने सोर्सज है ताब बिजली घरो यानी थर्मल पावर प्लांस में कोईले का प्रयोग इंधन याने फ्यूल के रूप में करके हम बिजली याने इलेक्ट्रोसिटी उत्पन करते हैं इसी तरह विभिन पेट्रोलियम उत्पादों जैसे डीजल एवं पेट्रोल का प्रयोग यातायात के विभिन साधनों जैसे मोटर वाहन, जल यान एवं वायू यान में किया जाता है कई वस्तों जैसे पारफीन मोम, ग्रीस के निर्मान के लिए भी इन संसाधनों का प्रयोग किया जाता है ये संसाधन लाखो वर्ष पहले जीवों के जमीन या पानी के नीचे दब जाने से तथा इनका अबगटन होने से बने हैं इसलिए इन्हें हम जिवाश्म इंधन यानि फॉसिल फ्यूल कहते हैं इनके बनने की प्रक्रिया बहुत ही धीमी है इसलिए इनकी मातरा भी सीमित है हमारे वर्तमान विकास के लिए हम इनका अत्यदिक दोहन यानि enormous exploitation कर रहे हैं जिसके कारण ये इंधन तेजी से कम होते जा रहे हैं यह आकलन किया गया है कि यदि हम वर्तमान गती से इनका दोहन करते रहे तो कोईला अगले 200 वर्ष तक तथा petroleum अगले 40 वर्षों तक ही उपलब्ध हो पाएगा यदि हम इनका सावधानी से भी उपयोग करते हैं तब भी भविश्य में इनका समाप्त हो जाना निश्चित है इसलिए हमें उर्जा के विकलपी स्त्रोतों यानी alternative sources की खोच करना अवश्यक है वे सभी स्त्रोत जैसे पवन उर्जा, जल विद्यूत, सौर उर्जा, आदी जो जिवाश में इंधनों के स्थान पर उपयोग किये जा सकते हैं विकलपी स्त्रोत कहलाते हैं कोईला और पेट्रोलियम इंधन में कार्बन के अतिरिक्त, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन तता गंधक यानी सलफर भी होते हैं जब इन इंधनों का प्रयोग किया जाता है तो उर्जा के साथ अन्यपदार्थ भी उत्पन होते हैं जैसे कार्बन डाय उकसाइड, जल, नाइट्रोजन के उकसाइड, सलफर के उकसाइड, इत्यादी कार्बन डाय उकसाइड एक ग्रीन हाउस गैस है जो पृत्वी पर उश्मा बनाए रखता है जो जीवन के लिए आवश्यक है जीवाश में इंदनों का अत्यदिक दोहन कीए जाने के कारण परियावरण में कारबन डाय उकसाइड की मात्रा में अत्यदिक वृद्धी हो रही है जिससे उश्मा भी बढ़ रही है इससे पृत्वी के तापमान में वृद्धी हुई है इसे ही हम वैश्विक उश्मन यानि ग्लोबल वामिंग कहते हैं यदि इन इंधनों को जलाते समय ओक्सिजन के मात्रा उपरियाप्त हो तो इससे कार्बन मोनो उक्साइड गैस उत्पन होती है जो एक विशैली गैस है नाइट्रोजन और सलफर के उक्साइड भी विशैली गैसे हैं इन गैसों के उपरी वायू मंडल में वर्षा के साथ मिलने पर अमलयुक्त वर्षा यानि आसेड ड्रेन भी होती है आप इंटरनेट पर अमलयुक्त वर्षा के दुश्प्रभावों को अवश्य पता कीजिए इन सब कार्णों से हमें कोईला और पेट्रोलियम संसादुनों का विवेक पूर्ण उपयोग करना चाहिए हम हमारी गति विदियो में परिवर्थन लाकर जिवाश में इंदनों की खपत में कमी ला सकते हैं जैसे यात्रा करने के लिए हम अपने वाहन के स्थान पर पैदल, साइकल से या बस से यात्रा कर सकते हैं इसी तरह कारपुलिंग या राइड शेरिंग भी कर सकते हैं जिसमें एक से अधिक व्यक्ति एक साथ यात्रा करते हैं तथा कुल लागत को बाट लेते हैं हमें समय समय पर अपने वाहनों की दक्षिता पर भी ध्यान देना चाहिए ताकि इंधन से प्राप्त उर्जा की हानी न हूँ चुकि कोईले की साहिता से बिजली उत्पन की जाती है इसलिए हम अपने घरों में बिजली का विवेक पूर्ण उपयोग कर सकते हैं जब आवश्यक ना हो तब बिजली के उपकरण बंद रख सकते हैं इसी तरह हम हैलोजन बल्ब के स्थान पर एलीडी बल्ब का प्रयोग कर सकते हैं सर्दी के दिनों में हीटर का प्रयोग न करके स्वेटर का प्रयोग कर सकते हैं हम सौर उपकरणों की सहायता से भी बिजली बचा सकते हैं इससे बिजली का बिल भी कम आएगा हम बायो गैस, बायो डीजल जैसे मानव निर्मित इंधनों के प्रयोग से जिवाश में इंधनों की खपत नियंद्रित कर सकते हैं अधिक से अधिक पेड लगाकर हम वायू मंडल में कारबन डाय उकसाइड की मात्रा को नियंद्रित करने में भी साहिता कर सकते हैं आप अपनी गति विदियों में परिवर्दन लाकर परियावरण को बचाने तथा संपोशित विकास में अपना सहयोग अवश्य दे तो आज हमने सीखा कोईला और पेटोलियम संसाधन के बारे में